क्या हो गया आज बाजार में? बाजार अगर मैं आपको दिखाऊं, आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, बहुत ज़रूरी खबर आप सबके लिए क्या हुआ है वो बताने वाला हूं। बाजार बंद हुआ है 1416 अंक के गिरावट के साथ में, 1416 पॉइंट की सेंसेक्स की 2020 के बाद पांच सबसे बड़ी गिरावट में से एक यहाँ पर शामिल है। और उससे भी ज़रूरी चीज़ मैं आपको बताने वाला हूं कि बाजार जो है हो सकता है कल भी गिरे। अभी देखिए, मैं वीडियो आज इसीलिए लेट से बनाया क्योंकि यूरोपियन बाज़ार जो थे, यूरोप के बाज़ार थे, जो इंग्लैंड का बाज़ार था, लंदन का और जर्मनी का, वो दोनों थोड़े देर तक ग्रीन पे चल रहे थे। तो मैं सोचा थोड़ा सा रुक जाता हूँ, फिर आपको डिटेल बताता हूँ। लेकिन बाप रे, खुलते साथ अभी मैं आपको बता रहा हूँ जो जर्मनी का मार्केट है वो दो प्रतिशत नीचे है और लंदन का मार्केट ढाई प्रतिशत नीचे है। और आप कल्पना नहीं करेंगे, जब बाजार खुला था तो ये दोनों ही ग्रीन पे थे। तो मैं भी आश्चर्य हो गया कि जो डाउ जोन्स है वो यहाँ पर कल 1200 पॉइंट के गिरावट के साथ यहाँ पर बंद हुआ, ग्यारह पॉइंट के गिरावट के साथ में, और उसके बाद यूरोपियन मार्केट ग्रीन में कैसे हो गए। तो इसलिए थोड़ा सा बाजार को देख रहा था। भारतीय बाजार 1000 पे बहुत देर तक रुका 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 रुका, अभी शेयर भी बताता हूं आपको, और उसके बाद सीधा 1700 पॉइंट तक गया और अभी 1400 पॉइंट पे सेटल हो गया है। पर कल के लिए खतरनाक खबर आपके लिए है, बुरी खबर है फिलहाल। सात साढ़े सात बजे, सात बजे जब डाउ जोन्स खुलेगा तो आप साढ़े सात बजे सेटल होने के बाद उसका एक बार प्राइस देखिएगा। फिलहाल फ्यूचर्स में डाउ जोन्स माइनस चार सौ चल रहा है, यानी कि बाजार के लिए कल है शुक्रवार और पिछले छह शुक्रवार का मेरे पास डाटा है, छह शुक्रवार रेड में बंद हुए। तो एक बार फिर से शुक्रवार कल यहाँ पर खराब हो सकता है। डाउ जोन्स को देखना पड़ेगा क्या कल शॉर्ट कवरिंग आज शाम को सात आठ बजे तक शॉर्ट कवरिंग आती है या नहीं आती है। आठ बजे तक नहीं आती है तो कल भी बाजार जो है वो पूरा का पूरा फ्लैट रहने वाला है, जो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर चिंता की बात है। कुछ शेयर मैं आपको बताता हूं कि आपको क्या करने की ज़रूरत है, और मैं आपको पहले ही भी बता चुका हूं कि अगर आपके पास टेक्नोलॉजी स्टॉक्स है तो वो बहुत तेज़ी से गिरने वाले हैं, स्टील स्टॉक्स है बहुत तेज़ी से गिरने वाले हैं, बहुत बड़ा रोटेशन आने वाला है, बहुत बड़ा, शायद इतिहास का सबसे बड़ा रोटेशन 2000 के बाद आने वाला है। अभी भी ये शेयर ऊपर है, अभी भी आपके पास मौका है इनको रीबैलेंस करने का। फैसला आपका है, आप अपने वित्तीय सलाहकार से पूछ लीजिए कि आपको क्या करना है। और मैं तो हमेशा आपको एक ही सलाह यहाँ पर दूंगा कि अगर आपको बाज की तरह उड़ना है, अगर आपको शेयर बाजार में बाज की तरह उड़ना है तो तितलियों का साथ आपको छोड़ना पड़ेगा। ये मेरा आज का महामंत्र आपके लिए। आप क्या समझे नीचे कमेंट करके यहाँ पर बताइएगा। और जब आपको एक दूसरा आज का बताता हूँ, जब वक्त और बाजार जवाब देता है तो गवाहों की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो जो मैं आपको बोल रहा था 2020 से कि मार्केट गिरेगा, और मैं आपसे वादा कर रहा हूं कि 2020 का जो प्राइस था आज मैं आपको वही प्राइस वापस दिलाऊंगा 2022 में। समय का यूटिलाइज करें बुल मार्केट में कैश को बढ़ाने के लिए। तो देखिए आज वक्त और जब बाज़ार दोनों यहाँ पर आ, अपना जो जवाब दिए तो आज हमें गवाह की भी ज़रूरत नहीं है कि यहाँ पर क्या हुआ है। और एक और बात मैं आपसे कहना चाहूँगा, उस समय लोग market Maestroo को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ कर रहे थे, लेकिन हम यहाँ पर हमेशा फंडामेंटल के साथ बने रहे, फैक्ट के साथ बने रहे, रैशनल के साथ बने रहे। तो एक चीज़ और है, तो जो सच बोलता है सबसे ज़्यादा नफ़रत लोग उसी से करते हैं। तो ऐसा कुछ बीच में हुआ कि प्राइस एक्शन के तरफ ज़्यादा फोकस हो गया सबका कि बाज़ार रोज़ बढ़ रहा है तो अब कभी गिर ही नहीं सकता, अब तो बढ़ते ही चले जाएगा। लेकिन आप सबको मैं दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ कि अभी भी हमारी फैमिली कंटिन्यू ग्रो हो रही है। हम साढ़े सात लाख के आसपास चले गए। होप सो आप ऐसे ही सब्सक्राइब करेंगे तो एक मिलियन भी हम जल्दी टच यहाँ पर करेंगे। और आप सबका धन्यवाद जिन्होंने भी market Maestroo पे भरोसा किया, मुझ पे भरोसा किया, बनाए रखा, सब्र बनाए रखा, पेशेंस बनाए रखा। और आज देखिए दो साल के बाद 2022 के बाद, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि सारे के सारे शेयर्स आपको वापस से 2020 के प्राइस पे दिला दूंगा, मैंने आपको वो वादा लगभग लगभग पूरा कर दिया हूँ। थोड़ा सा बाकी है, वो भी आने वाले समय में हो जाएगा, चिंता मत करिए, जाना कहाँ है। तो देखिए अब मैं आपको बताता हूं कि बाजार में गिरावट क्यों हुई। आज मैं सबसे बड़ी खबर आपको ये बता रहा हूं जो आपको कोई नहीं बताएगा। कल डाउ जोन्स जो था ना 31,490 पे बंद हुआ, चार्ट आपके बाजू में है 31,490 और 31,200 पे सर्किट लग जाता। अगर 200 पॉइंट डाउ जोन्स और गिरता, यानी 1400 पॉइंट 1500 पॉइंट, तो वहां पर सर्किट लगने वाला था। और 2000 शायद पूरे इतिहास में 100 साल के इतिहास में अमेरिकन मार्केट में 5-6 बार से ज़्यादा सर्किट नहीं मारा है, जबकि कल कोई ऐसा दिन नहीं था। कल ऐसा क्या हुआ कि पूरी की पूरी ग्लोबल मार्केट यहाँ पर डूब गई। एक तरफ आपने जर्मनी को डुबा दिया, एक तरफ अमेरिका खुद भी डूब गया, दूसरे तरफ तो बाकी बाजारों का तो बहुत ही हालत ख़राब है। इंडिया थोड़ा बहुत सस्टेन कर रहा है डोमेस्टिक पावर के कारण, इंडिया का भी बाजार आज यहाँ पर नीचे रहा। तो ऐसा यहाँ पर क्या हुआ तो वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए उसके बाद मैं आपको एक किस्सा बताऊंगा, कल जो मेरे साथ हुआ वो आपको बताऊंगा। देखिए जेरोम पॉवेल सामने आए और जेरोम पॉवेल ने कहा कि भैया देखो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है और उसके लिए मेरे को रेट हाइक कंटिन्यूअसली करना पड़ेगा। पहले बोल रहे थे सिर्फ जून में करूंगा 0.5 परसेंट का, इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ जाएगा। अब इन्फ्लेशन कितना है? आठ प्रतिशत है। लाना कितना है तो सेंट्रल बैंक का टारगेट रहता है दो से चार परसेंट, दो से चार आपको इन्फ्लेशन रखना है, मतलब इकोनॉमी अच्छी खासी चल रही है, इन्फ्लेशन हो गया आठ परसेंट यानी दुगना। अब रेट हाइक के बाद भी इन्फ्लेशन आठ प्रतिशत पे टिका हुआ है। तो अब यहाँ पर इन्फ्लेशन को चार प्रतिशत करने के लिए बोल रहे हैं पॉवेल सर कि अब मेरे को रेट हाइक और करना पड़ेगा, शायद एक प्रतिशत से भी ज़्यादा करना पड़ेगा, उसके बाद शायद जाके कंट्रोल हो। और उससे भी बड़ा खतरा, रिसेशन का खतरा ये है कि ऑयल के प्राइसेस सौ डॉलर के ऊपर टिके हुए हैं। और मैं आपको बता रहा हूं अगर ये के ऊपर चले गए और सस्टेन हो गए तो हम डिप्रेशन के तरफ भी यहाँ पर जा सकते हैं, क्योंकि बॉन्ड बॉन्ड यील्ड जो है वो लगातार दो प्रतिशत के ऊपर बना हुआ है। और निफ्टी जैसा कि मैंने आपको बताया, ध्यान में रखें चौदह हज़ार पाँच सौ दस जून तक का यहाँ पर है। अगर फेड पॉइंट फाइव परसेंट यहाँ पर इंटरेस्ट रेट को हाइक करता है, ऐसा निफ्टी जो है वो मान के चल रहा है। चलिए, कल एक किस्सा हुआ जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मैं बेसिकली जा रहा था और जाते जाते एक यंग लड़का मेरे को मिला, कुछ चौदह पंद्रह साल का था, अपने पापा का डीमैट अकाउंट खोला हुआ था और चला रहा था, काफ़ी नुकसान में था, लॉस में था। तो मैंने उसको देखा तो उसका जो डीमैट अकाउंट था वो कुछ निफ्टी फ्यूचर लिया हुआ था, तो निफ्टी फ्यूचर सोलह हज़ार रुपये के लॉस में था। आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मैंने व्हाट्सएप करके आ, अपने कंपनी से उसका व्हाट्सएप से हमने फ़ोटो ले लिया। तो कुछ सोलह हज़ार के लॉस में बेचारा था। उसके बाद वो मुझे मिला तो काफ़ी उदास दिख रहा था, तो मैं उसके पास गया, मैं बोला कि आप इतने लॉस में कैसे चल रहे हैं। तो चिंता में था बेचारा, एग्जिट करना चाह रहा था, बोल रहा था कि बहुत मुश्किल से पैसा है, ये पापा का है और मैंने लगा दिया, रिग्रेट कर रहा था। तो मैंने बोला कि आप इसमें ना बने रहो। उसे फ्यूचर भी देखना नहीं आ रहा था कि फ्यूचर को कैसे देखा जाता है। तो मैं बोला आप इसमें बने रहो, अभी जो है जब मार्केट कल ओपन होगा तो आप चिंता मत करो, आपका सारा लॉस भी कवर हो जाएगा और आप प्रॉफिट में भी आ जाओगे। तो वो काफ़ी आश्चर्य से देखने लगा मुझे ऐसे करके कि भाई ये कैसे हो सकता है कि मैं सत्रह हज़ार के, एक तो मैं लगाया काफ़ी कम पैसा हूँ, ऊपर से मैं सत्रह हज़ार के लॉस में आ गया, ऊपर से मैं लॉस कट करना चाहता हूँ, कहीं और डूब गया, तीस चालीस हज़ार हो गया तो पापा को क्या जवाब दूंगा। तो मैं बोला आप इतना ज़्यादा चिंता मत करो, आपका लॉस मैं दे दूंगा, पहले आप इसमें बने रहो और कल सुबह मार्केट खोल के देख लेना क्योंकि डाउ गिर गया है। तो उसने कहा चलो ठीक है। फिर उसके बाद सुबह हुआ और सुबह जो उसका पोर्टफोलियो था लॉस पूरा कवर हुआ, बाजू में आपको दिख रहा होगा वीडियो में थोड़ा बहुत लॉस कवर हुआ। लॉस कवर होने के बाद प्रॉफिट में आया, छः सौ सात सौ रुपये के प्रॉफिट में आया, फिर तीन हज़ार के प्रॉफिट में आया, फिर उसके बाद तीन हज़ार आठ सौ के प्रॉफिट में आया और फिर उसके बाद दिन ख़त्म होते होते चार हज़ार के प्रॉफिट में आया और फिर यहाँ पर आखिरी आखिरी में सात हज़ार के प्रॉफिट के आसपास यहाँ पर आ गया। तो हमने उसके सारे लॉस को कवर करा के प्रॉफिट पे भी ला दिया। लेकिन मैं आपको यही बता रहा हूँ, ये तो ऐसे इंसिडेंट्स होते रहते हैं, मैं आपको यही बता रहा हूँ कि आपको फ्यूचर खास तौर पे बड़े ध्यान से सुनिए अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो। जब इंटरेस्ट रेट हाइक हो रहे हैं, सिस्टम वॉलेटाइल है, तो फ्यूचर आपको यूज़ नहीं करना है। अगर आप सोचोगे मार्केट गिर रहा है और आप बेचोगे तो वहाँ पर क्या होगा, शॉर्ट कवरिंग आएगी। ये बच्चा शॉर्ट कवरिंग में ही फंसा था और अगर शॉर्ट कवरिंग में आप सेल करोगे तो और भी बड़ शॉर्ट कवरिंग आएगी, तो और भी ट्रैप हो सकता है। तो बहुत ही यहाँ पर अभी इकोसिस्टम जो है बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है, बहुत सोच समझ के यहाँ पर आप काम करें। और मैंने उसे यही बोला कि Investing करो, बहुत अच्छे अच्छे शेयर आपको डिस्काउंट में मिल रहे हैं, आ, आप अपने फादर को भी बोल के अच्छे अच्छे शेयर ले सकते हो। सारे के सारे शेयर तीन से पाँच साल में डबल है। तो चलिए आपको बताता हूँ कौन से शेयर यहाँ पर तीन से पाँच साल में डबल होने वाले हैं। तो चलिए कुछ आपको शेयर्स यहाँ पर बताता हूँ।
तो आप अगर अभी देखिए बहुत अच्छा टाइम है, शेयर बताऊं मैंने आज क्या खरीदा है। आपने डीमैट अकाउंट नहीं खोला है, डीमैट अकाउंट खुला लीजिए, फैमिली का भी डीमैट अकाउंट खुला लीजिए। देखिए जब मार्केट बढ़ रहा था तब सब आपको डीमैट अकाउंट खुला रहे थे, जब मार्केट गिर रहा है तब मैं आपको डीमैट अकाउंट खुला रहा हूँ, क्योंकि जब मार्केट गिरेगा और आप डीमैट अकाउंट खोलोगे और गिरते बाजार में अगर आप खरीदना सीख गए तो आपको ज़रूरत ही नहीं है कुछ सीखने का, आप पूरा stock market का प्रिंसिपल सीख गए। तो ये गिरता हुआ मार्केट है, जितना खरीदेंगे उतना आपको लॉन्ग टर्म में प्रॉफिट होगा। तो बहुत ही ज़बरदस्त टाइम है ये खरीदने का। और मैंने आज खरीदा है आ, दो शेयर। पहला शेयर तो मैंने मन्नापुरम खरीदा है। मैं चाह रहा हूँ, मैंने मन्नापुरम जो 160 की बाइंग है प्राइस, वो प्राइस को मैंने 130 किया है अभी, और अभी मन्नापुरम 90 पे आ गया है, तो मैं उसे 130 से 120 करने की कोशिश कर रहा हूँ। इन इन केस अगर मन्नापुरम थोड़ा सा और यहाँ पर गिर जाता है तो हम कोशिश करेंगे कि जो मन्नापुरम की जो बाइंग प्राइस है वो 120 के आसपास लेकर आए। और जो दूसरा शेयर है जो हमने बाय किया है वो है यहाँ पर आज H D F C A M C. हालांकि मैं कोशिश कर रहा था कि H D F C A M C को ना जी 1700 पे बाय कर लूँ, क्योंकि मेरी एवरेज प्राइस जो है वो 1800 के आसपास ही है, 1770 1800 के आसपास है, जब से I P O मिला है तब से रखा हूँ। लेकिन 1701 पे वो आके ना रिवर्स हो गया। फिर मैंने सोचा चलो ठीक है अभी मार्केट ऑर्डर ही लगा देता हूँ, तो लगा तो 1710 का लग गया, तो चलता है। तो 1710 पे मैंने H D F C M C को ख़रीदा है और मेरे पोर्टफोलियो में बहुत ज़्यादा percentage H D F C A M C का है और मन्नापुरम का भी मैंने एवरेज करने की कोशिश करी है। ये दो शेयर पे मेरी खास निगाहें हैं। एक तीसरा शेयर भी मैंने ख़रीदा है जो पचास रुपये का है और एक से दो साल में इंटरेस्ट रेट जैसे जैसे बढ़ेगा ये शेयर पचास रुपये से सौ रुपये जा सकता है। जानना चाहते हैं सब्सक्राइब के बाजू में ज्वाइन है, ज्वाइन कर लीजिए। देखिए मैं ज्वाइन करने भी आपको पिछले कुछ महीने से नहीं बोला, अभी रिसेंटली बोल रहा हूँ। क्यों? क्योंकि देखिए जब मार्केट बढ़ता है ना तो आपको किसी की ज़रूरत नहीं है। मार्केट तो मैंने बोला है आपको, जब मार्केट बढ़ता है पैसा तो आदमी खुद बना लेता है, मतलब उसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं। आपने शेयर खरीदा और परचेस कर लिया और मार्केट बढ़ गया, हो गया। पैसा बढ़ते हुए मार्केट में सब कोई बना लेते हैं, लेकिन जब मार्केट गिरने लगता है ना तब बहुत सही एडवाइस की आपको ज़रूरत रहती है कि गिरते हुए मार्केट में आपको बेचना नहीं है। बेचना is the worst mistake, selling is the worst mistake in down market. तो मेरी कोशिश है कि आपका मोटिवेशन बना के रखूं। ये शेयर को खरीदने का टाइम है। आप भले अगर खरीद नहीं पा रहे हैं, आपके पास कैश थोड़ा क्राइसिस हो गया है, तो भी आप कम से कम बेचे नहीं, सब कुछ रिबाउंड हो जाएगा, समय का इंतजार करें। हाँ, आने वाले बारह महीने बहुत ही खतरनाक है share market के लिए, लेकिन उसके बाद फिर सवेरा हो जाएगा। तो रात का टाइम है और रात का टाइम काटने की ज़रूरत है, रात से निकलने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप रात को निकल गए ना तो बाहर चारों तरफ जो है ना वो क्रिमिनल्स है, फिर आप फंस जाओगे और फिर आपका जो दी एंड हो जाएगा। तो बेटर है रात है, अच्छा है, यहाँ पर रात का टाइम है, अपने घर में जाइए, लाइट ऑन करके आराम करिए, सुबह होने का इंतज़ार करें और जब सुबह हो तो बाज़ार से निकले। ये आखिरी मैसेज है आपके लिए, बिल्कुल घबराए नहीं, मैं आपके साथ बना हुआ हूँ। वीडियो को लाइक करें, दस हज़ार लाइक पहुंचाए। कल फिर आपके साथ जुड़ने वाला हूँ क्योंकि फ्राइडे है और फ्राइडे को क्या होता है आप सबको पता है। तो यहाँ पर कोई रहे या ना रहे, लेकिन अंकित आपके साथ हमेशा रहेगा गिरते हुए मार्केट में, क्योंकि बढ़ते हुए मार्केट में मैं हमेशा बोलता हूँ कि किसी की भी ज़रूरत आपको नहीं है, मेरी भी ज़रूरत वहाँ पर आपको नहीं पड़ेगी। लेकिन बस एक काम मत करिएगा, वो है बेचने का काम, अनटिल एंड अनलेस आपके पास टेक या फिर मेटल के स्टॉक्स है। इस वीडियो में इतना ही, कल मिलता हूँ आपसे। उम्मीद है आप प्यार देंगे, लाइक देंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। बहुत ही क्रूशल टाइम है बाजार में पैसे बनाने का, बनाना तो आप बाद में लोगे, पैसे लगाने का बहुत क्रूशल टाइम है। मैं अपनी एसआईपी को डबल कर दिया हूं और मैं जल्दी एक वीडियो बनाकर बताने वाला हूं कि मैं कौन-कौन से शेयर ले रहा हूं। टाइम ही नहीं मिल रहा है कि मैं आपको स्मॉल केस बना, बनाकर एक ठोक दे दूं, सोच रहा हूं, लेकिन रोज मार्केट इतना वॉलेटाइल हो रहा है कि मुझे भी यहां पर टाइम नहीं मिल पा रहा है। कोशिश करता हूं निकालने का इस बार फ्राइडे सैटरडे संडे में, और आपके लिए बहुत सारे सरप्राइजेज है, सारी कुछ आपको मिलेगी market Maestroo के अगले कड़ी में। जुड़े रहिए, देखते रहिए market Maestroo. मिलता हूं अगले वीडियो के साथ में।